बूर्णिंग आलो फ्यू, मैसे भूषन कुमार यादव, असिस्टेंट प्रोफेटर इन सिजिक्स आज हम पढ़ने वाले हैं इलास्टी सिटी इलास्टी सिटी, जिसे प्रत्यास्थिता पहा जाता है तो प्रत्यास्थिता को जानने से पहले हम पढ़ात की तीन अवस्थाओं के बारे में जान लेते हैं हम सबको पता है पढ़ात की तीन अवस्थाएं हैं फर्स्त है विश्च सॉलिट थोस्थ, दूसरा है लिक्ट्वीट, रॉप और तीसरा है गैस तो इलास्थिस्टी जो है ओनली सॉलिट या ठोस्थाथ में ही पाया जाता है लिक्ट्वीट और गैस में नहीं पाया जाता है या फिर हम यह बोड़ सकते हैं इलास्थिस्थी इस प्रॉपर्टि और सॉलिग मटेरियर तत्यास्थता खोस्थार्थ का एक गुण है लेकिन तत्यास्थता सभी ठोस्थार्थ में नहीं पाया जाता ठोस्थार्थ को भी दो तीन केटेगरी में पाठा गया है अब देखा जातों फोस्थ प्रॉपर्थ का पहला है प्लास्थिक बोडि दूसरा है इलास्थिक बोडि तीसरा है ग्रीटर बोडि प्लास्थिक बोडि मतलब सुगर्टे वस्थ है इलास्थिक बोडि मतलब प्रत्यास्थ वस्थ है ब्रिटर बोडि मतलब बंगुर वस्थ है तो इलास्थिक अल्ली प्लास्थिक बोडि में होता है प्लास्टिक और बिटर बाडि में नहीं होता इसलिए इसको नाम दिया गया है इलास्टिसिटी अब एक्जामपल के लिए प्लास्टिक बाडि जैसे पेन हो गया जब हो गया प्लास्टिक को बॉटल हो गया तो यह सब चीज में कि इसमें इलास्टिक बाड़ी में जैसे ग्लास हो गया बिट्टी का बर्तन हो गया इसमें इलास्टिक नहीं होता अब हम जाते हैं इलास्टिक होता क्या है lasty city स्प्रिंग को जैसे हम पहों सब्सक्राइब वृश्क अपया तो जाता है तो वो उस गुण को ही elasticity करते हैं उसी प्रकार rubber है rubber को जैसे ही हम फैल आते हैं फैल जाता है और जैसे ही हाँ से फोर्स हट आते हैं rubber फिर से अपने position में आ जाता है इसी property को ही नाम दिया गया है elasticity city लेकिन plastic body जैसे bottle है bottle plastic का bottle उसको तोड़ने पर तूड़ जाएगा लेकिन आटोमेटिक फिर से अपने position में नहीं आता है वाज़िटल बड़ी ग्लास कांच को हम लोग तोड़ेंगे तूड़ जाता है लेकिन आटोमेटिक अपने फिर से actual position में नहीं आपाता प्लास्टिक बड़ी में ही इलास्टिक बड़ी में इलास्टिक पॉसिबल है अब इसका डेफिनेशन कि इलास्टिसिटी एक्चुली होता क्यों है एक्चुली जब भी हम कोई इलास्टिक पॉड़ी पर फोर्स लगाते हैं एस्टेंड़ उस्टेंडर फोर्स लगाते हैं तो उन्के अनवों के बीच एक Br tactush repulsion force work अपरता है जिसे हम đिफॉर्बिंग फोर्फ विल्यूपक बल बोलते हैं कैसे ही हम ंतरल को लगाते हैं वैसे ही Newton के 3 reps के अनुसाल उसमें reaction force काम करता है जिसे deforming force बोला गया है उसके कारण बोडी अपने on actual position में वापस आजाए है झाल